आपका बहुत बहुत स्वागत है preeti'smagiccooking में। आज मैं namak para की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे हम डिफरेंट शेप में बना सकते हैं। ये आटा से बना है और बहुत ही खास्ता बन, बनी है। इसे हम बहुत सारे नामों से जानते हैं, जैसे Mathri, Namak Para, निमकी। तो आइए चलते हैं किचन। चार बड़े कप से आटा लेना है, व्हीट फ्लावर। गेहूँ के आटे को हम फूड प्रोसेसर में डाल देंगे आटे गूंथने के लिए। एक बड़ा चम्मच सूजी लेना है, इससे निमकी बहुत क्रिस्पी बनेगा। यहाँ पे अजवाइन लिया है, एक छोटी चम्मच अजवाइन आप डाल लें और नमक स्वाद अनुसार सभी को डो मेकर में डाल देना है। मीडियम साइज कप में एक कप रिफाइंड तेल लें, रिफाइंड ऑयल, इसे भी डो मेकर में डाल लें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, जो अब ये बाइंड होने लगा है। थोड़ी देर और इसे मिक्स करें। अब इसमें थोड़े-थोड़े से पानी डालना है, पानी ज़्यादा नहीं डालना है। बड़े चम्मच से चार चम्मच पानी डालना है बस। इसे ड्राई रखना है, ज़्यादा आटे की तरह नहीं गूँथना है, जैसा आप रोटी का आटा बनाते हैं वैसा नहीं गूँथना है। आप यहाँ देख सकते हैं कुछ इस तरह से बनाना है इसे और हाथों की मदद से इसे गूँथ लेना है, इसका डो बनाना है। यहाँ पे मैदे का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है। रोल करके बेलन की मदद से रोटी की तरह इसे बेल लेना है। बहुत पतला नहीं बेलना है और बहुत मोटा भी नहीं। आप कोई भी शेप इसे दे सकते हैं यहाँ से, क्योंकि इसे कट करके अलग-अलग शेप्स देने हैं। आप देखिए थिकनेस इतने होने चाहिए इसके। पिज़्ज़ा कटर की मदद से ये सबसे आसान तरीका है namkin Namak Para बनाने का। कुछ इस तरह से कट करें तो आपका ये शेप मिल जाएगा। फिर सेम प्रोसेस, यहाँ पे कोई भी, अगर आपके पास कटर नहीं हो तो आप किसी भी बॉटल का कैप यूज़ कर सकते हैं और कैप की मदद से आप राउंड राउंड कट कर सकते हैं गोला शेप देने के लिए। ये Mathri के शेप का हो गया है। इसे पोक करना ना भूलें, इसमें इस तरह से पोर करना है, छेद करना है। अभी यहाँ दूसरे तरीका देखिए, आप कैंची का यूज़ करके इसे कट कर लें और कुछ इस तरह से फ्लावर का शेप दे दें। कुछ इस तरह से भी कट करके आप बना सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ इसमें भी पोक कर लें। यहाँ पे दिए का शेप दिया है, ये Diwali में बहुत अच्छा लगेगा। इसे आप सेव पूरी की तरह भी यूज कर सकते हैं, इसमें दही वगैरह डालकर, सेव डालकर। बहुत सुंदर दिख रहा है और बहुत हेल्दी भी है ये। एक साथ भी आप इसे आसानी से कट कर सकते हैं, कुछ इस तरह से आप देख लें। ये टाइम सेव करेगा। अब ये सारे तैयार हो गए हैं। गैस का फ्लेम ऑन कर दें। यहाँ पे एक कढ़ाई ले लें और इसमें रिफाइंड ऑयल लेना है और इसे तेल को गरम करना है। सभी को तेल में छानना है। अब कैसे पता चलेगा कि ये छनकर तैयार हो गया है? तो अगर झाग बन रही है, इसका मतलब है इसे और थोड़ी देर छानना है। झाग जैसे जैसे ख़त्म होने लगेगा, Namak Para ऊपर की तरफ आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बिल्कुल साफ दिखने लगेगा और कलर भी चेंज हो गया है। ज़्यादा ना पकाएं, ये बनकर तैयार है। कुछ इस तरह से इसे छान कर निकाल लें।
अभी Mathri को छानना है। सभी बनकर तैयार हो गए हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो आप इसे शेयर करें, Subscribe करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो मिलती हूँ आपसे मेरे आने वाले नए रेसिपी में।